Hello friends, welcome to our channel Hair Education and मैं हूँ आपका दोस राहुल और आज की शुर्चा करने वाले हैं What is Aptitude Test? क्योंकि आपको पता है कि after 12 तब आपको most of the universities के अंदर एक aptitude test देना होता है हर एक university, हर एक field के अंदर एक aptitude test आज की date में compulsory हो चुका है अब aptitude test basically होता क्या है आपकी सक्षमता को देखने के लिए आपकी ability को देखने के लिए आपकी eligibility को देखने के लिए आपकी योगयता को देखने के लिए ये aptitude test रखा जाता है इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको नहीं पता होता है इसके अंदर देखा जाता है कि आप बाकी लोगों से कितनी जल्दी से एक्जाम को सॉल्व करते हैं aptitude test हर जगे देखा जाएगा आपको आप देखेंगे अगर आप government jobs देखते हैं तो वहाँ पे भी आपको aptitude test देखने को मिलेगा सेम आगर आप कहीं अच्छी जगे पर job के लिए जा रहे हैं आप पर interview के साथ साथ एक aptitude test रख दिया जाता है आप अच्छी university में admission लेना जा रहे हैं तो वहाँ भी आपको aptitude test देखने को मिलेगा यह बहुत अच्छा process है आप लोगों को selection process में involve करने के लिए अब हम देखते हैं कि aptitude test के लिए अंदर आता क्या क्या है aptitude test से आपको देखा जाता है कि आपकी verbal reasoning कैसी है spelling, grammar, word groups जो होते हैं analogies, sentence correction, sentence completion, instruction, critical reasoning, verbal deductions अब यह बिसिकली reasoning में आता है reasoning, logical reasoning के अंदर बहुत सारे अलग-अलग topics हैं आपने देखा होगा blood relations आता है, coding decoding आता है and figures के बारे में देखना, blood relation के थुरू बताना कि आपके relative में वो आपका क्या लगेगा इसमें थोड़ा logical जो points होते हैं ज्यादा पूछे जाते हैं aptitude test के अंदर अब क्या होता है इसके अंदर कि बहुत सारी universities इसको different different subject के साथ combine कर देती है like अगर आप university level पर apply कर रहें तो आपको quants देते हैं साथ में general awareness साथ में दे देंगे english language साथ में दे देंगे और reasoning उसके साथ में रहे गए रहेगा तो यह कि ऐसे bunch of subjects हो जाते हैं जो आपकी ability को judge करने में बहुत ही अच्छे रहते हैं अगर आपके academics दिखा जाए academic के basis पे आपका exam मना जाएगा तो हर एक course के लिए exam मनाना बहुत ही difficult task हो जाती है तो एक aptitude test आप लोगों के लिए बहुत एक अच्छा process है आपकी selection करने के लिए और यह जादा difficult नहीं होता आप इसको prepare कर सकते हैं बहुत easily prepare कर सकते हैं इसके उपर detailed video हमारी है higher education पर भी मिल जाएगी so hopefully आपको समझ में आगया होगा कि aptitude test क्या है इसके अंदर क्या क्या topics आते हैं अगर यह video आप पहुच्छे लेगी हो तो like जरूर करना है मिलते नेक्ट वोड़े में से तरह के education content के साथ thank you so much